हलो और वेलकम फ्रेंट्स माइनेम इस सूरज कुमारतिवारी और यू वर वाचिंग कंप्यूटर एंड एक्सल सॉलूशन चैनल फ्रेंड्स यहां पर देखिए एक बहुत बड़ा शीट मैंने बना रखा है और हम इसमें वी लुक अप के साथ मैच फॉर्मूले का यूज सीखने बाले हैं तो बहुत ही काम का फॉर्मूला है इस वीडियो को पुरा देखिए और ध्यान से देखिए और वीडियो अगर अच्छी लगती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को शेयर कीजिए लाइक कीजिए चले देखते हैं इसको सबसे पहले देखिए अगर कोई भी गारजेन आता है तो अब जैसे माल लिजे आपकी टूटी लगी है computer operator की for example माल लिजे थोड़े देर के लिए तो अब इतने सारे student है यहाँ तो मैंने कमी student का data रखा है लेकिन आप जहां होंगे वहाँ बहुत जादे student का data होगा तो वहाँ पर जो है कैसे आप data fetch करके ले आप आएंगे तो यहाँ पर देखिए मैं लगा रहा हूँ match लगा के पहले आपको दिखाता हूँ match क्या काम क्या करता है is equal to match match लगा दिया हमने अब देखिए यह कह रहा है अगर आपको obtained जानना है देखिए row या column number खोज करके match हमें देता है ठीक है column number कैसे गिनते है या row number कैसे गिनते है 10, 11, 12 12 के बाद गिनते हैं और ये 13 यानि खुल मिला के 13 column है ठीक है row कैसे गिनते हैं मैं आपको बता देता हूँ देखिए ये पहला row है फिर ये दूसरा row है ये तीसरा ये चौता ये पांचवा ये छटा ये सातवा ये अटवा इसको हम row बोलते हैं चलिए अब हम अपने formula की बात कर लेते हैं मैच लगाया हमने हमको obtained जानना है कि obtained कि किस column में लिखा हुआ है या row में लिखा हुआ है ठीक है तो अभी मैं यहां पे comma लगाता हूँ चुकि syntax में comma दिया हुआ है अब कहरा है look up array look up array और table array में बहुत difference होता है table array यानि आपका पूरा data और look up array मने या तो row या तो column या तो पूरा row या तो पूरा column तो मैं यहां पे पूरा column ले लेता हूँ ले लिया हमने f4 दबाया comma देंगे और exact match के लिए 0 देना है आपको ना तो less than चाहिए ना तो greater than चाहिए तो आपको 0 देना है और यहां से इसको करिए बंद और interface करिए और यहां पर आपको मिल गया 8 column number यानि कि यह जो obtained है वो column number 8 में लिखा हुआ है चलिए आईए एक बार row की भी चर्चा कर लेते हैं इसमें match formula से m, a, t, c, h match लगाया हमने और यहां पर अब हम row की बात करने वाले हैं तो अभी हमें जैसे मान लिजे की roll number चाहिए ठीक है तो पहले मैं इसको हटा देता हूँ यहां पर मैं लिख देता हूँ कुछ भी आप आपको जो चाहिए आप यहां से fetch कर सकते हैं ठीक है जैसे मान लिजे की आपको roll number या फिर कोई row में कोई data हो तो वो चाहिए आपको तो वो भी आप लेके आ सकते हैं जैसे roll number 6 है ठीक है तो roll number 6 जो है एक क्या है यहां पर easily data को fetch करेंगे वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ वी look up लगाने के पहले एक काम और हम करेंगे कि यहां पर दो चीजे हम लिख लेंगे जैसे मान लिजे हमें क्या चाहिए जैसे मान लिजे किसी लड़के का हमें obtained जानना है कि obtained वो कितना प्राप्ट किया है number वो जानना है तो obtained लिखा हमने यहां पर ठीक है और उस लड़के का roll number जैसे मान लिजे 9 ही लिख दिया हमने अब यहां पर is equal to v look up लगाया तो v look up कैसे काम करता है आपको पता है v look up का मतलब होता है vertical look up तो v look up में जैसे मान लिजे जो भी value आप लेंगे ठीक है जैसे मान लिजे roll number 9 यहां अब यहां पर roll number 9 का पूरा data आप यहां select कर लिजे पूरा data ना एक भी कम ना एक भी ज्यादा एफ फोर दबाके fridge कर दीजे fridge कर दिया मैंने कॉमा दिया यहां पर लगाईए match यहां पर दो formula मैं एक साथ यूज़ कर रहा हूँ ठीक है match मैंने आपको पहले लगा के दिखाया कि कैसे काम करता है अब हमको चलना है side में देखते हैं अब हमें क्या चाहिए हमें चाहिए obtained तो यहां पर obtained को select किया हमने कॉमा दिया और कॉमा देने के बाद अब obtained को यहां से हम select करेंगे कहां मिलेगा obtained यहीं कहीं मिल जाएगा हमें तो यहां पर हमने कर लिया select obtained को F4 दबा है मैं f2 press करता हूँ यहां पे देखिए आप यह पूरा formula हमारा पूरा हो चुका है अगर मैं इंटर करूंगा तो roll number 9 का obtained यहां आ जाएगा यह देखिए roll number 9 का यह obtained है चलिए check कर लेते हैं कि यह सही आया है यह गलत आया है और roll C-R-C-E-N-T-A-G-E ठीक है जैसे percentage लिके इंटर किया हमने तो यहां देखिए roll number 9 का percentage आ गया 46% 46% आया है यहां से देखते हैं यह हमने क्लिक किया तो यह देखिए roll number 9 का percentage जो है 46 है इसके बाद फिर यहां change करते हैं जैसे माली जी अभी हमे roll number 9 का देख रहे हैं अभी हमे roll number 23 का देखना है ठीक है इंटरपेस किया तो roll number 23 का percentage आ गया यहां पर ठीक है यहां देखिए roll number 23 कहा दिया हुआ है इसको देख लेते हैं एक बार यह देखिए यह roll number 23 तो यह percentage देखिए इसका 27.8 ठीक है देखते हैं कितना आया है यह देखिए 27.8 आया हुआ है तो I hope की यह बात आपको समझ में आ रही होगी कि कि किस प्रकार से formula काम कर रहा है और इस standard formula को अगर आप सीख जाते हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें सबस्क्राइब करें हमारे चैनल को और शेयर भी करें ताकि यह जानकारी सब तक पहुंच सके Thank you for watching this video